सी I L यानी कि Coal India Limited new promotion policy. अब डायरेक्टली Mining Sirdar से बच्चा बनेगा Manager. जी हाँ दोस्तों, एक बड़ी इंफॉर्मेशन आ चुकी है कि Mining Sirdar से Manager किस प्रकार से बनेंगे, यह वीडियो को ध्यान से देखिए। कोल इंडिया लिमिटेड में जॉब करने का सपना देख रहे हैं या जॉब करते हैं तब वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए बड़ी इन्फॉर्मेशन कि Mining कोचिंग का न्यू फ्रेश बैच स्टार्ट हो चुका है, तो कांटेक्ट जरूर कीजिए। इसके अलावा Mining Sirdar, mining mate, blaster, foreman, second class, first class और Mining से संबंधित नोट्स लेने के लिए कांटेक्ट जरूर कीजिए और कोचिंग के लिए कांटेक्ट जरूर करें। दोस्तों, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपको बता दें कि कोल इंडिया लिमिटेड में पहले क्या होता था, जैसे आप Mining Sirdar की पोस्ट पर सिलेक्ट होते हैं, ठीक है, नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट होती है Mining Sirdar की। अगर आपको एग्जीक्यूटिव पोस्ट पर जाना है, जैसे कि मान के चलिए सेकंड क्लास या फर्स्ट क्लास Manager बनना है, जस्ट लाइक सेकंड क्लास बनना है क्योंकि आप सेकंड क्लास से फर्स्ट क्लास में जाते हैं, तो इसके लिए पहले क्या होता था कि आपको ग्रेड वन चाहिए, ठीक है। आपका ग्रेड कौन सा होता है Mining Sirdar में? ग्रेड सी होता है, याद रखिएगा। और पहले तो ग्रेड वन चाहिए, इसके अलावा तीन साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए, और इसके बाद आपके पास अगर सेकंड क्लास माइंस Manager का अनरेस्ट्रिक्टेड सर्टिफिकेट है तो ही आप जो है Manager कैटेगरी में Manager की रैंक पर यानी कि ई टू ग्रेड में पहुंच सकते थे, ठीक है। पहले ये नियम था, पर अभी जो है कोल इंडिया लिमिटेड की 15 जुलाई को यह एक नोटिस निकाला कोल इंडिया ने, यह जो है 27 जून 2024 को चार सौ सड़सठवीं बैठक में यह फैसला लिया गया कि जो Mining Sirdar में काम कर रहे व्यक्ति हैं या फिर ओवरमैन में, ठीक है, Mining Sirdar या ओवरमैन में हैं, तो वो अगर ग्रेड सी में भी काम कर रहे हैं, जी हाँ दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, ग्रेड सी में काम कर रहे हैं एज अ Mining Sirdar की पोस्ट पर, और अगर उनको प्रमोशन में लाना है, अगर उनके पास असिस्टेंट Manager यानी कि सेकंड क्लास माइंस Manager का सर्टिफिकेट है, तो उनको डायरेक्टली प्रमोट किया जा सकता है Manager के लिए। यानी कि जब आपको सेकंड क्लास माइंस Manager का सर्टिफिकेट मिला और उसमें जो भी डेट आपके सामने आई, जैसे आपको पता होगा डीजीएमएस से सर्टिफिकेट लेना पड़ता है, तो डीजीएमएस से सर्टिफिकेट लेने के बाद जो डेट आती है उसी के आधार पर आप लोगों का डायरेक्टली प्रमोशन होगा। याद रखिएगा, देखिए इसमें पहले बहुत झंझट होता था, ग्रेड सी से ग्रेड बी में जाइए, फिर ग्रेड ए में जाइए, फिर उसके बाद आपका प्रमोशन होता था। तो लगभग जो है सीनियर ओवरमैन बनते बनते आदमी को 10-15 साल यूं ही गुजर जाते थे। पर अब जो है किसी प्रकार का दिक्कत रहा नहीं। अभी जो है न्यू अमेंडमेंट किया गया है कोल इंडिया लिमिटेड की तरफ से। जैसा कि स्क्रीन पर ये नोटिस पढ़ लीजिए, पॉलिसी आ चुकी है दोस्तों, पर्सनल डिवीजन पॉलिसी सेल। इसमें लिखा गया है कि amendment cadre scheme provisional to regard the selection promotion for non executive to executive cadre in mining discipline. Mining discipline वाले के लिए नॉन एग्जीक्यूटिव से एग्जीक्यूटिव कैडर में जाना हो गया आसान। ठीक है, जैसे कि मान के चलिए कि कोई बंदा है Mining Sirdar की पोस्ट पर वो भर्ती होता है, तो पहले दो चीज़ चाहिए था उसको एग्जीक्यूटिव बनने के लिए। पहला क्या चाहिए था? Second class mines manager certificate, और दूसरा तीन साल का एक्सपीरियंस। ठीक है, इसके अलावा ग्रेड ए का या फिर सीनियर ओवरमैन, ग्रेड ए का पोस्ट और सीनियर ओवरमैन का। ठीक है, अब सीनियर ओवरमैन देखिए Mining Sirdar बना, फिर तीन साल तक काम करेगा तो तीन साल चार साल में पहले वो क्या बनेगा, वो बनेगा ओवरमैन, फिर ओवरमैन से फिर चार पाँच साल लगेंगे तो फिर सीनियर ओवरमैन, फिर उसके बाद समय लगेगा सेकंड क्लास माइंस मैनेजर का सर्टिफिकेट होगा तब जाके वो मैनेजर बनेगा। अब इतना झंझट नहीं है, डायरेक्टली Mining Sirdar की पोस्ट पर सिलेक्ट होइए, ठीक है, सेकंड क्लास मैनेजर का सर्टिफिकेट लगाइए और डायरेक्टली आप लोगों का प्रमोशन हो जाएगा as a manager category E two grade में और बन जाइएगा मैनेजर। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को वीडियो ध्यान से समझ में आ चुका होगा। ठीक है, हम जो है बिल्कुल प्यार से समझाने की कोशिश करते हैं आसान लैंग्वेज में, ताकि आपको समझ में आ जाए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।